तो बेस्ट स्मार्टफोन अडर 15,000 तो बही अगर आपका बड़ेर 15,000 है 15,000 के पड़े रेंज में अगर आप एक तगड़ा स्मार्टफोन लेना जा तो यह वीडियो में श्पेशली आपके लिए कर रहा हूं तो बात करते है सीदा नमबर फो की नमबर फो की बात करो नमब आपका एक्सपीरियस तगड़ा होने बाला है इंडोर में अगर आप यूज करते हो या आपको कोई भी प्राव्लम इचू नहीं आने वाली प्लस भी आपको 6,000 मेंस की बैंटरी देखने को मिल जाते है 6,000 मेंस की बैंटरी तो मतलब आपका एक दिन तो नॉर्म निकाल द एक और कोई भी इस स्मार्टफोन में कमी नहीं देखने को मिलती बैंक कैमरे की वालटी बहुत जादा तगड़ी मिल जाती है मैनस पंड़ की बात कर लेते हैं मैनस पंड़ सिर्फ इसका यह देखने को मिलता कि आपको प्लास्टिक बाउड़ी में देखने को मिलता और कर ही इसको यूज़ करना पड़ेगा अगर आपने लॉंग टाम बेड़े स्मार्ट फून को रखना है प्लस मैं आपको गया दना चाता हूँ अगर आपको ये फून अच्छा नहीं लगता भी जो मैं आकर फून बताऊंगा आप उसके और जा सकते हो अब भी बात करते हैं इ लाइप एक्सपेंडेबर भी कर सकते हो बैंटरी की बात करूं आपको 6000 इमेज की बैंटरी मिल जाते है कैमरे की बात करो आपको ट्रेपल कैमरा देखने को मिल जाता है तो बही में स्पैसिफिकेशन में आपको बदा दिया सैंसंग ग्लैक्सी M21 के भी तो बही अगर आप आप आपको बदा देना जाता हूं कि निया वो लॉंच हुआ है तीन कलरस में देखने को मिलता है लेकिन जो ग्रे कलर इसका आता है वो इसको बहुत ही ज्यादा शूट करता है एंड आपको डिजाइन लुक तो पसंद आने वाली है प्लस उसके साथ साथ जी स्पेसिकेशन क पूरा लूड़ेट देखने को मिल जाता है, आपको Super AMOLED डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि Gorilla Glass 3 की प्रोडेक्षिन के साथ देखने को मिलते है, फून जो आप वो तीन ग्रेट में देखने को मिलता है, जो भी आपके प्रायस रेंज में सैट देब बैटता है, उसके और आप जा सकते हो प्लस आपको micro SD card slot भी देखने को मिल जाता है अगर आपने storage को expandable करना है तो भी आप उसको भी कर सकते हो अगर मैं बात करूँ प्रसेसर की तो प्रसेसर इसमें इतना तगड़ा नहीं देखने को मिल जाता है जो की 11 nanometer technology के साथ बेस जाए ठीक है तो that's why मैं इसकी बैटरी देखने को मिल जाती मैं डीपली थोड़ी सी बात करें लेता हो में स्पैसिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो डिस्प्ले की बात करूँ आपको six-point four-inch इंचे शुपर एमले डिस्प्ले देखने को मिल जाती जो की gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिल जाता है प्रस डू रेज की बात करूं, दू ग्री हैं में ऐसकर मिल सॉरी, तीन ग्रीय में टिःड में घ्र सबस्य आप मत जाते हैं विकार को को वहीं होते ही त कर देते हूं उन फिर से आपको मैं repeat करते हैं तो अगर आपका बारा जार है आप जा सकते हो Redmi Note 10 के और लेकिन अगर आपका बज़ेट यार 14 जार है 15 जार है तो मैं आपको ये smartphone इतना recommend नहीं करता जो मैं आगे phone बताऊंगा वो इससे भी बहुत ही ज़्यादा अपर होने वाले है specification के according भी and design जा look wise भी ठीक है अभी आगे बात करते है नंबर टू की नंबर टू की बात करें नंबर टू पर यार मैंने रखा है आप Poco X2 को अगर इस smartphone की बात करूं phone थोड़ा सा पुराना हो गया लेकिन इतना भी पुराना नहीं हुआ कि मैं इस पजट रेंज में इसको ना रखाँ ठीक है फून के स्पैसिफिकिशन है जो आपको बहुत ही ज़्यादा दगड़े देखने को मिल जाते है आपको बहुत पसंद आने वाला है वो तो मुझे पता ही ठीक है जो फून है आपको 6GB आपको बिवाड़ के साथ देखने को मिल जाते है जो की स्थिकने को मिल जाते है जो की 8-9 टेकनोलोजी के साथ पेस अगर आप हार्ड कोड़ कीमिंग करना जातो आप इसली नॉर्मली कर सकते हो आपको कोई भी प्राव्लम एशु नहीं आने वाला कॉर्ड कैमरा साथ इखने को मिल जाता है 12 मेगा पेक्सल्ट कलर जो है वो तीन कलर्वें देखने को मिलता है जो भी कलर आपको सूट गर जो भी कलर आपको सई लगता है उसके अश्य जा सकते हो तो व्यक्ति लिए बढ़ करेंगे आपके पंद्रह हें घैडियर 15,000 है वैं तो यह कि इस पैस्य इसका प्राइज देखनी को मिलता था स्तारहं से अठाराँ अजार के बजट में अभी इसका प्राइज ट्रॉप हो गया आपको 15 जार के बज़ए रेज्ड में रेट्वी नोट नाइन प्रो मैक्स लेखनी को मिल जाता है जो कि आपके लिए पॉफेक्ट यूल होने वाला फुल लोड़िट स्मार्टफोन है भई मैं आपको दिल से रिक्मेंड करना जाता हूँ अगर आपका पज़ेड 15,000 है किसी और स्मार्टफोन के और जाने की जुरूरत नहीं है आपको स्पैसिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए अगर डिजान लुकवाइस के अकॉर्डिंग देखा जाए कैमरे के अकॉर्डिंग देखा जाए मतलब आपको फुल लोड़िट स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है आपको पैसे खर्च नहीं मतलब अगर आप पै पैसे पेकर देता है आपको पैसे खराब नहीं जाने वाले आप लॉंग टेंप इसको यूज कर सकते हो फून जो है बहुत बिका है बहुत लोगों ने पसंद किया है ज्यादा तर लोगों को पता ही होगा ठीक है आपको 16 रिफ्रेश्ट के साथ इसकी डिस्प्ले देखने को जाते है जो की गुरिला ग्रास 5 की पूरा देखने को मिलता है तीन विडियों में फून देखने को मिलता है जो भी लेना चाहते हो भी आप ले सकते है आपको साहिए प्रॉब्लम नहीं आने वाली अगर आपको गेमिंग करने है चाहिए आप सबीके लिए परफेक्ट डील जो जकता है Redmi Note 9 Pro Max तो यह मेंन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया Redmi Note 9 Pro Max के भी अगर मेरा बजट 15,000 होता तो भई मैं इसी स्मार्टफोन के आउज जाता है विकर्ज मुझे स्पेसिफिकेशन डिजाइन, कलर, कैमेरे कौलिटी एंड जो बैंटरी है वो सब कुछ आउसर के बाले में ज़्यादा बता सकता है लेकिन मैं नहीं बता रहा विकर्ज वीडियो भी लेंते जाता हो जाते है उसका कोई फैदा नहीं होता ठीक है तो अगर कोई एक दो चीज मेरे रहागी तो इसको के लिए मैं आपको sorry को कह देता हूं तो हो जाता है यार कभी अ आते बनाते तो याद अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपको मिल भी चल लिए वीडियो को लाइक करताना कमेंट करताना शियर करताना दोस्तों को बेताना दोस्तों के भी दोस्तों को बेताना उनको भी गया दोना की चैनल को सब्सक्राब वीडियो पूर झाल झाल